दोस्तों, अगर आपने सीएससी के माध्यम से कोई भी आईआरसीटीसी का railway ticket book किया है और अगर आप इसे कैंसिल करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से टिकट को कैंसिल कर सकते हैं, किस तरीके से आप OTP verify कर सकते हैं और कितने समय के अंदर आपका जो बैलेंस होगा यानी आपका जो अमाउंट होगा वो आपके वॉलेट में क्रेडिट होगा। दोस्तों, पहले के टाइम पे जब भी हम टिकट को कैंसिल करते थे तो उसका बहुत ही लंबा प्रोसेस होता था, बट जब से सीएससी ने C S C Safar dot in website को पब्लिश किया है तब से हमारा ये काम बहुत ही आसान हो गया है। आपके द्वारा टिकट के कैंसिल करते ही आपका जो अमाउंट होता है वो बहुत ही जल्द आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है और जब से ये फैसिलिटीज़ आई है तब से वीएलईज काफ़ी ज़्यादा खुश हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने कैंसिलेशन प्रोसेस को यहाँ पर प्रोसीड कर सकते हैं।
तो दोस्तों, railway ticket cancellation process complete करने के लिए सबसे पहले आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल को ओपन कर लेना है और यहाँ पर सर्च वाले ऑप्शन पर आना है। इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको टाइप करना है सीएससी सफर। इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं C S C Safar dot in के नाम से आपके सामने यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर इस ऐड को फिलहाल कैंसिल कर दीजिए। यहाँ पर राइट साइड में आप देख सकते हैं आपके सामने कॉर्नर में लॉगिन का ऑप्शन होगा, इस वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस वाले बटन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपकी जो आईडी होगी वो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगी। अब फिर से आपको ऐड दिखाई दे रहा है तो इसे ऐड को यहाँ से वापस से कैंसिल कर दीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर आना है हिस्ट्री पर। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको हिस्ट्री का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ट्रेन का एक ऑप्शन दिखाई देगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टिकट हिस्ट्री का आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। जो आप यहाँ पर देख सकते हैं सब्जी मंडी से खजुराहो की हमने एक टिकट यहाँ पर बुक कर रखी है जिसे हम यहाँ पर कैंसिल करने वाले हैं। दोस्तों इसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक्शन का एक बटन दिखाई देगा, इस वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस वाले बटन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी टिकट यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगी। जितने पर्सन की आपने यहाँ पर बुकिंग कर रखी है उनकी डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। और इसके बाद अगर आप अपने टिकट को प्रिंट करके रखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसे कर सकते हैं। जिस भी पर्सन की टिकट आपको कैंसिल करनी है उसके ऊपर आपको यहाँ पर टिक मार्क कर देना है। दोस्तों अगर आप सभी टिकट को कैंसिल करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर तीन टिकट बुक करी है, यानी तीन पर्सन के लिए हमने यहाँ पर टिकट बुक करी है जिसमें से हम दो पर्सन की टिकट कैंसिल करना चाहते हैं, तो दोस्तों उसके लिए आपको उन दोनों ही पर्सन के आगे यहाँ पर टिक मार्क दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आप यहाँ पर सभी का टिकट कैंसिल करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऊपर की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको सिलेक्ट ऑल का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। आपके जितने भी पर्सन हैं जिनकी आपने टिकट बुक की है उन सभी पर ऑटोमेटिक टिक मार्क यहाँ पर लग जाएगा। दोस्तों इतना करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे की तरफ आपको कैंसिल टिकट का एक ऑप्शन दिखाई देगा। तो दोस्तों यहाँ पर राइट साइड में आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो टिकट फेयर था वो 3000 था, जिसके ऊपर हमारे सभी एक्स्ट्रा चार्जेस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। टोटल फेयर आप यहाँ पर देख सकते हैं इकतीस सौ सात पॉइंट बारह पैसे का हमारा टोटल फेयर है, जिसकी हम तीनों टिकट यहाँ पर कैंसिल करने वाले हैं। तो दोस्तों कैंसिल टिकट पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक मैसेज शो होगा जिसमें आपसे पूछा जाएगा you want to cancel this ticket, क्या आप श्योर हैं आप अपनी टिकट को यहाँ से कैंसिल करना चाहते हैं? तो यहाँ पर आपको येस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर येस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये थोड़ा सा समय लेगा और यहाँ पर आपकी जो टिकट होगी वो आईआरसीटीसी की तरफ से कैंसिल कर दी जाएगी। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं आपकी टिकट यहाँ पर कैंसिल हो चुकी है, बट यहाँ पर आपको OTP verify करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो टिकट का टोटल फेयर था इकतीस सौ सात पॉइंट बारह पैसे था, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं कैंसिलेशन चार्जेस काटने के बाद वो हमें जो रिफंड करने वाले हैं वो चौबीस सौ तीस रुपए यहाँ पर रिफंड करने वाले हैं। सब कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा, आपको केवल ओके वाले बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों इतना करने के बाद आपका एक प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है, लेकिन ये पेमेंट तब तक आपके अकाउंट में रिफंड नहीं आएगी जब तक आप यहाँ पर OTP verify नहीं करेंगे। तो दोस्तों OTP verify करने के लिए जिस भी कस्टमर की आप यहाँ पर Ticket cancel कर रहे हैं उसके पास एक OTP गया होगा, जो कि आपको यहाँ पर OTP fill करना होगा। ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं आपके तीनों ही टिकट यहाँ पर कैंसिल हो चुके हैं। आपको अपने कस्टमर से बात करनी है और यहाँ पर आपको OTP verify करवा लेना है। तो यहाँ पर आपको अपने कस्टमर से OTP मांगना है। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने यहाँ पर OTP अपना डाल दिया है और उसके बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं इसे आप केवल थ्री टाइम अटेम्प्ट कर सकते हैं, इससे ज्यादा आप OTP यहाँ पर वेरीफाई नहीं करवा सकते। तो इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारा जो OTP होगा यहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पर हमारा जो OTP है वो वेरीफाई हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने रिफंड का मैसेज आ जाएगा। इसके अलावा कस्टमर के फोन पर भी एक रिफंड का मैसेज और अमाउंट शो हो जाएगा, जिससे कस्टमर को ये पता चल जाएगा कि उसे कितना रिफंड अमाउंट मिलने वाला है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने OTP को वेरीफाई करवाने के बाद अपने टिकट को पूरी तरीके से कैंसिल कर सकते हैं। अब हमारा जो काम है वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर ओके वाले बटन पर क्लिक करने वाले हैं। तो दोस्तों इतना करने के बाद आपका जो रिफंड प्रोसेस है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर वॉलेट पर ले चलता हूँ और आपको एक बार वॉलेट दिखाना चाहूंगा। यहाँ पर आपको पासबुक वाले ऑप्शन सेक्शन में जाना है और यहाँ से आप वॉलेट लेजर पर क्लिक कर दीजिए। दोस्तों इतना करते ही आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो प्रोसेस है यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। हमारे अकाउंट में चौबीस सौ तीस रुपए यहाँ पर क्रेडिट हो चुके हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप सीएससी के माध्यम से रेलवे टिकट की कैंसिलेशन प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।